देखिए, पवन सिंह के चुम्मा गाने का पावर ये है, पवन सिंह का अपना खुद का स्टारडम ऐसा है कि पवन के विरोधी भी अब पवन सिंह की प्रशंसा कर रहे हैं और ये कहने पर मजबूर हो गए हैं कि पवन ने जो किया है वो वाकई सराहनीय है। देखिए, बॉलीवुड में पवन सिंह का दो गाना आता है। पहला गाना स्त्री टू फिल्म का होता है जिस गाने का नाम होता है आई नहीं, और दूसरा गाना जो आज से दो तीन दिन पहले रिलीज हुआ है जिस गाने का नाम है चुम्मा। और ये दोनों गाने बॉलीवुड की है और इन दोनों गानों में आपको राजकुमार राव नजर आए हैं। आई नहीं में पवन सिंह ने सिर्फ आवाज दिया है और चुम्मा गाने में पवन ने न सिर्फ आवाज दिया है बल्कि स्क्रीन भी शेयर किया है। वो अलग बात है कि स्क्रीन पर पवन सिंह सिर्फ 45 सेकंड के लिए नजर आते हैं, लेकिन इन दोनों गानों ने ऐसा जलवा बिखेर रखा है। इन दोनों गानों से बॉलीवुड से लेकर भोजपुरी इंडस्ट्री में ऐसा तहलका मचा हुआ है कि पवन के विरोधी भी पवन सिंह की तारीफ करने पर मजबूर हो चुके हैं। देखिए, आप सबको पता है कि पवन और अक्षरा का रिलेशन क्या था और आज के समय में इन दोनों का रिलेशन कैसा है। ये बात किसी से नहीं छिपी है कि अक्षरा पवन एक दूसरे को एक समय में डेट किए हैं, एक दूसरे के साथ रिलेशनशिप में रहे हैं, दोनों शादी के सपने साथ में देखे थे। लेकिन एक समय आता है जब पवन अक्षरा एक दूसरे से अलग होते हैं, दोनों का ब्रेकअप होता है, ये जोड़ी बिखरती है और उसके बाद अक्षरा और पवन में आरोप प्रत्यारोप का खेल शुरू होता है। अक्षरा ब्रेकअप के बाद पवन सिंह पर कई गंभीर आरोप लगाती हैं। यौन उत्पीड़न से लेकर मारपीट तक अक्षरा ने पवन सिंह पर मुंबई थाने में केस करके कहा था कि पवन उनको प्रताड़ित कर रहे हैं, जान से मारने की धमकी दिलवा रहे हैं। यहाँ तक कि अक्षरा ने हाल ही में दिए इंटरव्यू ने यह भी कहा था कि पवन सिंह उनका करियर खत्म करने का पूरा प्रयास किए थे। बाद में अक्षरा सिंह को मजबूर होकर गायकी करनी पड़ी थी। खैर, हम आपको ये सब इसलिए भी बता रहे हैं क्योंकि आप अभी भी अक्षरा सिंह के पास पवन सिंह से संबंधित सवाल पूछने जाइएगा तो अक्षरा आपको भगा देंगी, क्योंकि अक्षरा आज के डेट में पवन सिंह से इतनी ज्यादा नफरत करती हैं कि वो पवन सिंह का नाम भी सुनना पसंद नहीं करती और वो फूटी आंख भी पवन सिंह को देखना नहीं चाहती हैं। सेम इसी लेवल इसी लेवल का नफरत पवन सिंह भी अक्षरा से करते हैं। अब इन दोनों का ब्रेकअप किस बात पर हुआ था ये किसी को नहीं पता, लेकिन ये जग जाहिर है कि ये दोनों एक दूसरे से आज के डेट में बहुत नफरत करते हैं और कहा जाता है कि ये दोनों नहीं चाहते हैं कि इन दोनों के सामने इन दोनों में से किसी का नाम लिया जाए। लेकिन ये सारी बातें हम इसलिए आपको बता रहे हैं, ये भूमिका हम आपको इसलिए बता रहे हैं क्योंकि जब अक्षरा सिंह से एक पत्रकार ये सवाल करता है कि आपने कई इंडस्ट्री में काम किए हैं, आपसे सवाल ये रहेगा कि जो भी लोग भोजपुरी इंडस्ट्री से उठकर अदर्स इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं, बॉलीवुड में जाकर गाने गा रहे हैं, क्या आपको लगता है कि ये करने से इंडस्ट्री आगे बढ़ेगी? अक्षरा सिंह पवन सिंह की सबसे बड़ी विरोधी हैं, लेकिन इस बात का जब जवाब अक्षरा दे रही थी उस वक्त वो भूल जाती हैं कि ये वही पवन सिंह है जिस पवन सिंह ने अक्षरा को जान से मारने की धमकी दिलवाई थी। ये वही पवन सिंह है जिन्होंने अक्षरा का करियर खत्म करने का प्रयास किया था।
ये सारी बातें साइड रखकर अक्षरा सिंह कहती हैं कि देखिए ये बहुत अच्छी बात है कि अपने इंडस्ट्री का कोई भी आर्टिस्ट बॉलीवुड में जाकर काम करता है तो ये अप्रिशिएट करने लायक है, इसकी प्रशंसा होनी चाहिए, इसकी तारीफ होनी चाहिए, क्योंकि इससे न सिर्फ भोजपुरी का मान सम्मान बढ़ता है बल्कि हम जैसे कलाकारों का भी गौरव बढ़ता है। ये आप समझिए कि अक्षरा सिंह ने जो कहा वो कोई मामूली बात नहीं थी। अक्षरा ने कहा कि देखिए जो सत्य है वो सत्य है, सत्य को आप झुठला नहीं सकते। अगर भोजपुरी के चंद, कुछ चंद कलाकार बॉलीवुड में जाकर अच्छा काम कर रहे हैं तो ये सराहनीय है, इसकी प्रशंसा होनी चाहिए, तारीफ होनी चाहिए, क्योंकि वो व्यक्ति डिजर्व करता है। और ऐसा करने से सिर्फ भोजपुरी की गरिमा नहीं बढ़ती बल्कि भोजपुरी इंडस्ट्री में काम करने वाले उन तमाम आर्टिस्ट की गरिमा बढ़ती है जो बॉलीवुड में काम करने का सपना रखते हैं। अक्षरा सिंह ने पवन सिंह का नाम नहीं लिया, लेकिन जब अक्षरा सिंह के सामने ये कहा जाता है कि भोजपुरी के कई आर्टिस्ट बॉलीवुड में काम कर रहे हैं तो अक्षरा ने इस बात से डिनाई नहीं किया, उन्होंने एक्सेप्ट किया, उन्होंने हामी भरा, कहा कि सारी बातें एक तरफ, लेकिन जो पॉजिटिव है, जो बात सत्य है, जो सच्चाई है, उसको झुठलाया नहीं जा सकता। और ये सही है कि भोजपुरी के लोग अगर बॉलीवुड में काम करते हैं तो इससे न सिर्फ भोजपुरी बड़ी होती है, भोजपुरी समाज बड़ा होता है, बल्कि भोजपुरी कलाकारों का मान सम्मान गौरव भी बढ़ता है। अक्षरा सिंह ने जो कहा वो काबिले तारीफ है। यहाँ अक्षरा की हम तारीफ करना चाहेंगे क्योंकि अक्षरा ने अपने सबसे बड़े विरोधी की तारीफ की और ये करने के लिए जिगरा चाहिए, हिम्मत चाहिए, ताकत चाहिए। बाकी आप इस पर क्या कहिएगा, अपनी राय बताइएगा। वीडियो को समाप्त करते हैं, मिलते हैं नए वीडियो में। आप देख रहे थे Sach Talks, मैं थी आपके साथ डॉली पांडे। धन्यवाद।